जोहार एंड जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे और अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे दोस्तों। और रोजाना के राज्य में फिर से आप लोग के लिए Jharkhand Gk का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दोस्तों, आज के हम लोग सेट नंबर पाँच है, ठीक है, जो कि आगामी आने वाले Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता हो गया, उत्पाद पुलिस हो गया, इन सभी की एग्जामिनेशन में आप लोग का यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा और इसी प्रकार का प्रश्न आप लोग का एग्जामिनेशन में भी आएगा, है ना। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता और उत्पाद पुलिस में आप लोग को पचास से पचास क्वेश्चन Jharkhand Gk से पूछा जाएगा, ठीक है। यानी कि पचास क्वेश्चन का वैल्यू समझ रहे दोस्तों, तीन से गुना कर दे डेढ़ सौ क्वेश्चन नंबर, ठीक है, सिर्फ Jharkhand Gk से रहने वाला, ठीक है। अगर आप लोग को नौकरी चाहिए तो आप लोग का Jharkhand Gk पूरा स्ट्रॉन्ग कर लेना होगा, है ना, तब जाके Jharkhand में नौकरी हो पाएगा। क्योंकि आप देखते होंगे कि Jharkhand में क्या स्थिति है और नौकरियों का, ठीक है, इसीलिए कंपटीशन भी बहुत ही बढ़ गया, इसलिए आप लोग को अभी से ही तैयारी में लग जाना होगा। अब देखिए नया सरकार का भी गठन अट्ठाईस नवंबर को होने जा रहा है, ठीक है, तो आप लोग भी अभी से तैयारी में लग जाइए, नहीं तो पता नहीं आ, कब डेट घोषित कर दे, तभी फिर रोते रहिएगा, फिर सरकार को दोष देते रहिएगा, ठीक है। इसलिए वो गलती नहीं करना है, आ, इसीलिए आप लोग अभी से ही तैयारी करते रहिए, ठीक है, और अपना फ्यूचर को ब्राइट कीजिए, ठीक है ना। और आप लोग अभी तक johar exam subscribe subscribe नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आप लोग का जब भी यहाँ पे क्लासें होगी johar exam में तो सबसे पहले आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सकेगा। और आप लोग बता देना चाह रहे हैं Jharkhand Gk क्लास रोज आप लोग का रात के आठ बजे johar exam के यूट्यूब चैनल में आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सभी लोग आप लोग ज्वाइन होइएगा और शाम के सात बजे आप लोग का साइंस का मिलेगा और रात के दस बजे आप लोग का, सॉरी दस बजे बोल रहे हैं, नौ बजे आप लोग का आ, साइंस का क्लास आप लोग को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग ज्वाइन हो जाइए, है ना। आ, तो चलिए हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज के पहला नंबर प्रश्न में आप लोग के लिए लेके आए हैं, बताइए बंडा पहाड़ कहाँ स्थित है, किस जिले में स्थित है बंडा पहाड़ी? चतरा जिला में, गढ़वा जिला में, हजारीबाग जिला में या फिर पलामू जिला में? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गढ़वा, ठीक है, क्या हो जाएगा? गढ़वा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपका दिया हुआ है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कन्हरी पहाड़ कहाँ स्थित है? पलामू में, चतरा में, हजारीबाग में या फिर गढ़वा में? तो कन्हरी पहाड़ की बात करते हैं दोस्तों, ये आप लोग का हजारीबाग में स्थित है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए थर्ड नंबर में दिया हुआ, एन आर डी डब्ल्यू पी का पूर्ण रूप क्या होगा? राष्ट्रीय ग्रामीण विकास कार्य कार्य कार्यक्रम, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम, राष्ट्रीय रैपिड डेवलपमेंट वर्क प्रोग्राम, राष्ट्रीय क्षेत्र पेयजल कार्यक्रम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट है, पारसनाथ पहाड़ी किस धर्म के अनुयायियों का तीर्थ स्थल है? ऑप्शन में आपका दिया हुआ है जैन धर्म, हिंदू धर्म, ईसाई धर्म या फिर इस्लाम धर्म। तो इसका एकदम फोर का बिल्कुल राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी कि जैन धर्म। ठीक है, पारसनाथ पहाड़ी किस जिले में स्थित है दोस्तों? तो ये गिरिडीह जिले में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, झारखंड लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ था? 2000 ईस्वी में, 2001 में, 2002 में या फिर 2003 में। तो झारखंड लोक सेवा आयोग की गठन की बात करते हैं दोस्तों, इसका बिल्कुल आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी कि 2002 ईस्वी में झारखंड लोक सेवा आयोग का गठन हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न करो हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आपका दिया हुआ है, पलामू प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रांची में, हजारीबाग में, मेदिनीनगर में या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बताइए पलामू प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है, हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेदिनीनगर। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मेदिनीनगर। नेक्स्ट है देखिए, पलामू प्रमंडल के अंतर्गत कितने जिले आते हैं? दो जिले, तीन जिले, चार जिले या फिर पांच जिले। तो सेवन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तीन जिले। कौन कौन से तीन जिला आता है वो आप लोग कमेंट करके बताइए। चलिए चलिए नेक्स्ट है देखिए आठ में दिया हुआ है, अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत विस्तार अधिनियम यानी कि पेशा कब पारित किया गया? उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो बताइए आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ छियानवे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलिए हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नाइन नंबर में आपका है, राज्य प्रशासन का मुख्य केंद्र होता है कहाँ होता है? मुख्यमंत्री कार्यालय, सचिवालय, मुख्य सचिव कार्यालय, इनमें से कोई नहीं। तो नाइन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा सचिवालय। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दस में देखिए आपका दिया हुआ है, झारखंड राज्य में पंचायती राज की संरचना कैसी है? एक स्तरीय है, द्विस्तरीय है, त्रिस्तरीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो झारखंड में पंचायती राज की संरचना की बात करते हैं त्रिस्तरीय। ठीक है, आपका क्या हो गया? पंचायत समिति हो गया, जिला परिषद हो गया, और एक क्या होगा बताइए, है ना। देखिए पंचायती राज में त्रिस्तरीय होता है, एक ग्राम पंचायत होता है, पंचायत समिति होता है और जिला परिषद होता है। जिला परिषद जो कि जिला लेवल में है ना, पंचायत समिति ब्लॉक लेवल में, और आ, ग्राम पंचायत जो कि ग्राम स्तर में होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न में आपका दिया हुआ, किस प्रसिद्ध इमारत को झारखंड विधानसभा बनाया गया? लेनिन हॉल में, रविंद्रनाथ विश्राम गृह, आदिवासी म्यूजियम, आई हाउस। तो ग्यारह का बिल्कुल राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी कि लेनिन हॉल में बनाया गया था, बाद में अभी नया में बनाया गया है, ठीक है, जो कि धुरवा में है। देखिए आगे है, केंद्र ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कांके में, धनबाद में, जलगोड़ा में या फिर नामकुम में। तो बताइए बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल राइट आंसर धनबाद में, ठीक है। धनबाद को कोयला नगरी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि Jharkhand में बहुत ही अधिक मात्रा में आप लोग का धनबाद में कोयला पाया जाता है। नेक्स्ट है देखिए, केंद्र खनन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कांके में, धनबाद में, रांची में या फिर गोमिया में। तो तेरह का बिल्कुल राइट आंसर सी हो जाएगा, यानी कि रांची में, ठीक है। तेरह का सी बिल्कुल राइट आंसर, सॉरी दोस्तों इसका धनबाद होगा, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही होगा, धनबाद। चलिए नेक्स्ट है, देखिए दिया हुआ है चौदह नंबर में आपका, Jharkhand राज्य में सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री कहाँ स्थित है? बोकारो में, जमशेदपुर में, रांची में, धनबाद में। बताइए कहाँ स्थित है? सभी लोग कमेंट करके बताइए। चौदह का बिल्कुल आप लोग सही लोग कमेंट कर करके बताइए, तब ना होगा। इसका सी नंबर हो जाएगा, यानी कि रांची, ठीक है। रांची आप सभी को पता होगा Jharkhand की राजधानी भी है, है ना, और Jharkhand को जलप्रपातों का नगर भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट है, Jharkhand में गुरुकुल महाविद्यालय कहाँ स्थित है? बताइए Jharkhand में गुरुकुल महाविद्यालय कहाँ स्थित है? धनबाद में, बोकारो में, आपका देवघर में या फिर रांची में। तो बताइए पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? चलिए सभी कोई कमेंट करके बताइए क्या होगा, पंद्रह का क्या होगा? Jharkhand में गुरुकुल महाविद्यालय कहाँ स्थित है? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक ना। तो ये देवघर में, देवघर को देवगो देवों का नगरी भी कहा जाता है, ठीक है। देवघर से कितने लोग हैं आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट है, Jharkhand में मिट्टी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? हजारीबाग में, चतरा में, रांची में या फिर जमशेदपुर में। तो सल्लो का बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों? बताओ क्या हो जाएगा? हजारीबाग। आप लोग कमेंट करके बताएं हजारीबाग में किस प्रकार का मिट्टी पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट है, Jharkhand में चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? दुमका में, रांची में, हजारीबाग में या फिर चतरा में। बताइए Jharkhand में चावल, चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? बताइए। सत्रह का राइट आंसर क्या होगा? बताइए। सी नंबर, यानी कि हजारीबाग, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है, रांची में स्थित राजेंद्र आयुर्वे क्या है आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1948 में, 1960 में, 1950 में या फिर उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में? बताइए कब हुआ था। अठारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा बोलिए? 1960, यानी कि बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 1960 में। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय लॉ अनुसंधान संस्थान किस स्थान पे? गिरिडीह में, गुमला में, रांची रामकुम या फिर जमशेदपुर में? इसका राइट आंसर आप लोग को हो जाएगा रांची नामकुम में। आप लोग कमेंट करके बताइएगा भारतीय लॉ अनुसंधान की स्थापना नामकुम रांची में कब हुआ था। चलिए नेक्स्ट है 20 नंबर में देखिए, झारखंड पंचायत राज अधिनियम कब पारित किया गया था? 2000 में, 2002 में, 2001 में या फिर 2003 में? तो बताइए 20 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए सभी लोग आप लोग कमेंट करके बताइए 20 का राइट आंसर क्या होगा, बोलिए क्या होगा? सी नंबर ऑप्शन, यानी कि 2001 ईस्वी में। ठीक है, झारखंड पंचायती राज अधिनियम ये आप लोग 2001 में ये पारित हुआ था, राइट। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए, झारखंड क्षेत्र का प्रथम साहित्यिक उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में किस नाम से मिलता है? पुंड्र, कलिंदेश, नागदेश या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 21 का आप लोग का राइट आंसर क्या हो जाएगा वो आप लोग को कमेंट करके सभी लोगों को बताना है। देखिए कमेंट कीजिएगा तब ना पता चलेगा आप लोग कितना पानी में है नहीं है, है ना। तो आप लोग सभी को एक कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, यानी कि पुंड्रो, पुंडरीक, है ना। 22 में देखिए आपका दिया हुआ है क्या, वायु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है? पुंड्रो, नागदेश, कलिंग देश या फिर मुरंड देश। तो बताइए बाईस का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा मुरंड देश, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए दिया हुआ है झारखंड शब्द का पहला पुरातात्विक प्रमाण किस शताब्दी के ताम्रपत्र में मिलता है? तेरहवीं शताब्दी, दसवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी या फिर पांचवीं शताब्दी। तो हम लोग इसका जो राइट आंसर वो हो जाएगा तेरहवीं शताब्दी, यानी कि ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल हम लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग चलिए बढ़ते हैं। विष्णु पुराण में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? पुंड्र, मुंड, कलिंग देश, मुरंड देश। तो बताइए चौबीस का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइए? जिसका मुंड हो जाएगा, यानी कि बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, देखिए जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ पचासी को, पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ पचासी को, या फिर चौदह जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को, या फिर आप लोग का ऑप्शन डी में दिया हुआ है क्या पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ पचासी को। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पच्चीस का राइट आंसर क्या होगा वो आप लोग को कमेंट करके बताना है, ठीक है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ते सॉरी और चौदह जनवरी 1990 ठीक है? सी नंबर जो ऑप्शन होगा आपका बिल्कुल राइट आंसर रह जाने वाला है। चलिए नेक्स्ट है छब्बीस नंबर में। जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? रांची में, हजारीबाग में, बोकारो में या फिर बोकारो स्टील सिटी में या फिर पलामू में? तो ये आप लोगों का बोकारो स्टील सिटी में, ठीक है? और देखिए प्रश्न पहले मतलब पिछले एग्जामिनेशन में आया हुआ है, ठीक ना? नेक्स्ट देखिए, राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का हिस्सा कितना प्रतिशत है? छब्बीस पॉइंट इकसठ प्रतिशत, सोलह पॉइंट इकसठ प्रतिशत, छियालीस पॉइंट इकसठ प्रतिशत या फिर पैंतीस पॉइंट इकसठ प्रतिशत। तो सत्ताईस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, यानी कि सोलह पॉइंट इकसठ परसेंट। चलिए नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर में देखिए, राज्य के कुल क्षेत्रफल में कृषि योग्य भूमि का कितना प्रतिशत है? तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत या फिर छब्बीस प्रतिशत। तो बताइए अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बोलिए अट्ठाईस का राइट आंसर आपका क्या रह जाने वाला है? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है? आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, सभी लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है ना? चलिए हम आप लोग का तीस सेकेंड का समय दे रहे हैं, तीस सेकेंड में आप लोग को सभी कोई को कमेंट करके बताना है, एक एक कोई कोई को आप लोग कमेंट करना है और बताना है, ठीक है? तेईस परसेंट कितना होगा? तेईस परसेंट होगा, ठीक है? और देखिए आप लोग जितना भी क्वेश्चन बताएंगे उसको आप लास्ट में बताना है कि आपको उतना में कितना सही हुआ। उससे क्या होगा कि एक प्रकार का आप लोग को आइडिया मिलेगा, है ना, कि आप लोग का कौन सा पोर्शन में आप लोग स्ट्रॉन्ग है या फिर कमज़ोर है, है ना, एक प्रकार का आइडिया मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट है उनतीस नंबर में, राज्य के कृषि योग्य भूमि में सिंचित क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? पच्चीस प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत या फिर बीस प्रतिशत। तो उनतीस का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा? ग्यारह प्रतिशत, ठीक है। सी नंबर जो ऑप्शन होगा आपका बिल्कुल राइट आंसर रह जाने वाला है, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग बढ़ते हैं फटाफट। पालकोट अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बताइए पालकोट अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चतरा में, हजारीबाग में, गुमला में या फिर डाल्टनगंज में? तो बताइए तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, तीस का राइट आंसर क्या होगा आप लोग सभी कोई कमेंट करके बताइए कि पालकोट अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है? चतरा, हजारीबाग, गुमला, डाल्टनगंज। तो सभी कोई आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। क्या होगा बताइए? गुमला, ठीक है। गुमला से कितने लोग हैं, चतरा से कितने लोग हैं, हजारीबाग से कौन कौन लोग हैं, डाल्टनगंज से कौन कौन है, आप लोग जरा हाजिरी लगाइए और बताइए, ठीक है।
तो आज की हम लोग क्लास यहीं पे समाप्त होती है, ठीक है। और एक आप लोग बात बता देना चाह रहे हैं, देखिए Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग के लिए Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता चाहे उत्पाद पुलिस, ठीक है, दोनों के लिए आप लोग देखिए खोरठा का नोट्स तैयार किया गया, ठीक है, जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। ये आप लोग आगामी आने वाले Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता हो गया, उत्पाद पुलिस हो गया, इन सभी की एग्जामिनेशन में यहाँ सब लोग आप लोग बता देना चाह रहे हैं हंड्रेड परसेंट प्रश्न आप लोग को पूछा जाने वाला है, क्योंकि जितना भी सिलेबस आप लोग का दिया गया है jssc के द्वारा, सारा सिलेबस आप लोग ए टू जेड आप लोग का आ, कहानी के साथ साथ आप लोग का एमसीक्यू भी आप लोग का इस बार दे रहे हैं, ठीक है। तो निश्चित रूप से इससे बाहर आप लोग का प्रश्न नहीं जाने वाला है, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता में एक सीट पक्का करना या फिर उत्पाद पुलिस में एक सीट पक्का करना, तो ये नोट्स जो है आप लोग के रामबाण होने वाला है, क्योंकि आप लोग बता देना था पेपर टू ही आप लोग को नौकरी दिलाने वाला है, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हैं अपने सपनों को साकार करना, अपने माँ बाप को सपनों को साकार करना, अपने खुद के सपनों को साकार करना, तो ये नोट्स आप लोग के लिए बहुत ही रामबाण होने वाला है, ठीक है। अभी फिलहाल आप लोग के लिए पेपर टू के लिए खोरठा के लिए लाए हैं, ठीक है। बहुत जल्द आप लोग के नागपुरी हो गया, हिंदी के लिए भी आप लोग के लिए लेके आएंगे, Jharkhand Gk के लिए भी लेके आएंगे, जीके, साइंस, मैथ सभी के लिए आप लोग के लेके आएंगे, ठीक है। आप लोगों का क्या डिमांड है उसके अकॉर्डिंग आप लोग के लिए लेके आएंगे, ठीक है। आप लोग की डिमांड था कि सर खोरठा के लाइए, तो देखिए खोरठा का आप लोग का नोट्स तैयार हो गया है, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं, ठीक है, नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं, तो चलिए आप लोग का वो प्रोसेस बताते हैं कैसे करना नहीं करना। तो देखिए एक नंबर दे रहे हैं eight seven eight nine one two five two two nine, ठीक है। इस नंबर पर आप लोग क्या करना है, टू टू बोल रहे हैं वन फोर्टी नाइन, ठीक है, यानी कि एक सौ उनचास रुपया पेमेंट करना है। Then उसके बाद स्क्रीनशॉट आप लोग इसी व्हाट्सअप नंबर में भेज देना है। उसके बाद व्हाट्सअप नंबर भेज के आपको बता देना है कि आपको Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता या फिर उत्पाद पुलिस का पेपर टू का खोरठा का नोट्स चाहिए। उसके बाद Johar Exam टीम के द्वारा आप लोग सिर्फ दो मिनट के अंदर में नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, अपने गोल में आप लोग प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग का जो सपना है, ड्रीम है, गोल है Jharkhand क्षेत्र कार्यकर्ता में आप लोग एक सीट पक्का करना चाहते हैं, उत्पाद पुलिस में एक सीट पक्का करना चाहते हैं, तो ये नोट्स आप लोग रामबाण होने वाला है, क्योंकि आप लोग फिर से बोल रहे हैं हंड्रेड परसेंट आप लोग प्रश्न यहीं से रहने वाला है, ठीक है। इससे बाहर आप लोग को कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। सौ क्वेश्चन रहेगा, सौ में सौ आप लोग यहीं से आएगा, ठीक है, यानी कि तीन सौ मार्क्स आप लोग सिर्फ एक नोट से आने वाला है, ठीक है। और यही पेपर है जो आप लोग का जॉब दिलाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हैं प्राप्त करना तो जो दिए हैं उस नंबर पे आप लोग जो बताए हैं प्रोसेस वो कीजिए, उसके बाद आप आप लोग अपने सका, सपने को साकार कर सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सकेगा और सभी लोग जान सकेंगे, है ना, कि किस प्रकार का Jharkhand Gk में प्रश्न पूछा जा रहा है, नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आप लोग Johar Exam को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी इसी प्रकार आप लोग वीडियो आएगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार।